नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सभी का द न्यू वर्ल्ड इस नए जगत में। एंड uh, आज मैं twinflame स्टार सेट्स के लिए जो new moon है आज छः जून को, उसकी एनर्जी एंड साथ ही साथ सेवन सेवन पोर्टल भी का भी असर शुरू हो गया है। तो दोनों की मिक्स एनर्जीज जो है, कभी-कभी ऐसा होता है कि दो चीज़ें एक साथ होती हैं, तो जब दो इफ़ेक्ट, दो तरह की चीज़ें एक साथ आ रही हैं तो दो तरह का इफ़ेक्ट्स भी जो है वो मिक्स ही आएगा। जैसे कि अभी और पिछला भी जो पोर्टल था एक, उसमें भी ऐसा ही सेम था और साथ में साथ फुल मून था। ऐसे ही अभी देखो फिर new moon है और साथ में साथ सेवन सेवन पोर्टल है, एक साथ ही आ रहा है। तो इसका क्या ओवरऑल इफ़ेक्ट रहने वाले हैं और इसका असर किस तरीके से आपको दिखना शुरू हो रहा हो चुका है या फिर आगे आपको असर देखने को मिलेगा। तो जो चीज़ें जो मैं ऑब्ज़र्व कर पाई हूँ, जो मुझे यूनिवर्स साइन दिखा रहे हैं और जिन चीज़ों को मैंने महसूस किया है वो मैं अभी आपको बताने वाली हूँ। रेजोनेट करे तो कमेंट में ज़रूर मेंशन करना आप लोग। सो, इस new moon पे आ, जैसा कि मैं देख पा रही हूँ एक थोड़ी बहुत चिड़चिड़ाहट, अब चाहे इसको सेवन सेवन पोर्टल कह लो या new moon कह लो, देखो एक थोड़ी सी हल्की फुल्की सी चिड़चिड़ाहट सी आ रही होगी आपको, है ना। और ऐसा भी हो सकता है, हालाँकि आप बैलेंस हो, जो लोग बैलेंस हो चुके हैं, अपने आप पे बहुत ज़्यादा वर्क कर चुके हैं, उन लोगों के अंदर भी थोड़ी, क्योंकि कहीं ना कहीं कुछ चीज़ें दबी हुई रहती हैं, तो जिसके कारण कि एक चिड़चिड़ाहट वाली जो है वो एनर्जी है। एंड साथ ही साथ निगेटिविटी जो है ना वो चेहरे से रिलीज़ हो रही है, चेहरे से। तो पिंपल्स मुझे लगता है कि ये इशूज़ हो सकता है शायद कि पिंपल्स बहुत ज़्यादा आ रहे हो चेहरे पे, कहीं कुछ कट लग गया हो, कहीं किसी का कुछ जलना हो गया हो, ऐसे जो मैंने देखा है, जलना तो मैंने नहीं देखा, लेकिन हाँ जो कहीं से कहीं कुछ कहीं चोट लग गई, कुछ जल गया, तो ऐसा सा ही कुछ इफ़ेक्ट हो गया। इस तरह इस तरीके का जो इफ़ेक्ट्स है ये आपको देखने को मिल सकता है। और एनर्जी पिंपल्स वाला बहुत ज़्यादा इशू हो रहा होगा कि चेहरे से रिलीज़ हो रहा होगा, या फिर सिर्फ चेहरे से नहीं, बॉडी के किसी भी पार्ट से ये एक जो होता है एक छोटा छोटा घाव टाइप का कह लो आप, पिंपल जैसा ही कि ये आ सकता है या आया होगा। हालाँकि ये मौसम का इफेक्ट हो सकता है क्योंकि सावन का मौसम है और इसमें कई तरह के नई तरीके के नई नई तरीके की एनर्जीज, पॉजिटिव निगेटिव हर तरीके की एनर्जीज काम करती हैं। कुछ इंसेक्ट्स का भी असर होता है, कुछ ऐसे बैक्टीरिया या फंगस, ऐसे किसी चीज़ों का इफेक्ट भी होता है, लेकिन जो हो रहा है ओवरऑल ये मैं आपको भी बता बता रही हूँ। तो इस तरीके के इफ़ेक्ट्स हो सकता है आपको देखने को मिले अपनी बॉडी पे।
अपने मन के अंदर देखो कि क्या क्या आ रही है, एक स्टेबिलिटी आ रही है या फिर कहीं ना कहीं एक थॉट पैटर्न्स चेंज हो रहे हैं। कभी ना कभी मुझे लगता है कि जैसा मैं समझ पा रही हूँ, एक मूड होता होगा जब आपको एक ही चीज़ के लिए ये कभी सही लगता है और कभी गलत लगता है। तो ये वाली जो एनर्जी है ये भी चल रही है साथ में कि जहाँ की आप कंफ्यूज महसूस करो। कंफ्यूज कभी तो आपको लगता है कि हाँ ये मैं बोल रही हूँ ये ही सही है और ये ही सही है, फिर आपको लगने लगेगा कि नहीं, मतलब उस दिन नहीं लगेगा, फिर उसके अगले दिन या फिर उसके दो दिन बाद नहीं नहीं ये नहीं सही है, ये तो मैं क्या ही सोच रही थी, अरे ये फिर फिर लगेगा उसी चीज़ के लिए नहीं ये तो बहुत अच्छा है। तो इस तरह की कंफ्यूजिंग एनर्जी जो है ये मुझे पिक हो रही है। और इस पोर्टल का जो इफ़ेक्ट होगा, और हाँ आजकल जो है ना रियूनियंस के जो ये मैं सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट जो मैं बताने वाली थी कि बहुत ज़्यादा रियूनियंस के साइन दिख रहे हैं, एक्सेस लेवल के रियूनियन, यानी मुझे जो पिक हो रहा है कि सेवन सेवन पोर्टल में बहुत लोगों के यूनियन जो है होने वाले हैं। अगर ऐसे कोई twinflames हैं जो कि जर्नी में है, या तो आपको पता है जर्नी में हो लेकिन आपकी रियल डिवाइन मैस्कुलिन जो है उससे आप नहीं मिले हो, तो वो आने के चांसेस है, उसके साथ आ, उनके आने का चांसेस है और कि आप उनसे मिलो, उनको जानो, है ना। और अगर आपको पता है कि आपके डीएम कौन है और आप उनसे मिल चुके हो आपके ट्विन, अपने twinflame से, तो भी उनका रियूनियन, उनके साथ रियूनियन आपके हाईली पॉसिबिलिटीज़ हैं कि अभी हो, भले ही मिनी रियूनियन हो, वो आए कॉन्टेक्ट करे, लेकिन एक रिकन्सिलेशन का इस सेवन सेवन पोर्टल में जो है और ये काफ़ी इसका असर दिख रहा है। मैं अगर बताऊँ तो बहुत ज़्यादा, अभी मैं आपको एक छोटी सी क्लिप भी दिखाऊंगी। मैं हॉस्टल में रहती हूँ तो मुझे कितने सारे बटरफ्लाइज दिखे थे, कितने सारे बटर कपल बटरफ्लाई दिखे थे, और ये मुझे हर रोज़ हर रोज़ दिख रहे हैं, हर रोज़ दिख रहे हैं। और कम से कम एक कपल, एक दो कपल तो मुझे मतलब दिख ही रहा है। और कभी-कभी तो एकदम भरे पड़े होते हैं, कभी आ, कोई ऐसे बर्ड्स वाला होता है सिनेरियो, मैं आपको वो भी दिखाऊंगी कि दो ऐसे कबू, कबूतर थे। तो इस तरीके की जो रियूनियन के जो साइन है वो बहुत ज़्यादा दिखाए जा रहे हैं, और ये कलेक्टिव की है, ये सिर्फ मेरे लिए नहीं है, कलेक्टिव की है। तो बहुत लोगों के पार्टनर जो है वो उनसे रिकन्सिलेशन के लिए आ सकते हैं अगर बहुत लंबे टाइम से सेपरेशन में है तो। लेकिन हाँ, एक और चीज़ है यहाँ पे, एक बात ये आ जाती है कि चांसेस हैं कि आपको आपके डिवाइन मैस्कुलिन ड्रीम में काफ़ी नज़र आ रहे हो, चाहे आप किसी भी कनेक्शन को डील कर रहे हो, हो सकता है इस वक्त आप अपने सोलमेट के साथ हो, अपने कार्मिक के साथ हो, जिनको भी आप डील कर रहे हो ये एक अलग चीज़ है। लेकिन आपके जो twinflame है आ, या फिर कोई भी ऐसे पार्टनर है तो समझ जाओ कि उनके साथ आपका रियूनियन होने वाला है, जो आपके ड्रीम में बार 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 दिखे जा रहे हैं, किसी न किसी तरीके से वो बार बार दिख रहे हैं। हो हो सकता है आपको उसको देख के, उनको देख के गुस्सा भी आए, हो सकता है आप बैलेंस भी रहो, हो सकता है आपको रोना भी आए कि मुझे क्यों दिख रही है जब मेरा तो कुछ हो ही नहीं रहा है। बहुत लोगों का जो है रियूनियन वो बहुत टाइम से नहीं हो रहा है, तो वो थोड़े परेशान से हो सकते हैं कि अरे इतना टाइम हो गया है, आता तो है नहीं, बस साइन दिखता है, बस साइन दिखता है। इस बात से इरिटेशन होती है।
और होना भी लाज़मी है, होगा ही होगा। अगर किसी चीज़, कोई चीज़ मुझे बार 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 दिखे लेकिन उसका कुछ असर नहीं दिखे तो उसे लगेगा कि ये चीज़ मुझे दिखता क्यों है, उससे अच्छा है कि दिखे ही नहीं। बट ये जो है एक साइन है कि होना, लेकिन हाँ कहीं ना कहीं इसका असर हो रहा है। अगर आपको लगता है कि ये चीज़ें थ्री डी में नहीं है, फाइव, तो ये फाइव डी की चीज़ें हैं, ये फाइव डी में हो रही हैं, फोर डी में हो रही हैं। फोर डी प्लेन पे, फाइव डी प्लेन पे आप लोग साथ में मिल रहे हैं, वहाँ पे काम चल रहा है और साथ ही साथ आपका जो इनर यूनियन है उस पर काम चल रहा है। अगर ये साइन दिख रहे हैं तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो ही आएगा, इसका मतलब ये है कि किस, हर, किसी न किसी रेलम पे या फिर अगर आप देखो लेवल पे भी तो मेंटल लेवल पे, स्पिरिचुअल लेवल पे जो कनेक्शन है वो आ, सही हो रहा है आपका। और फाइव डी लेवल पे, फोर डी लेवल पे एक आपको बैलेंस दिखेगा ड्रीम में कि वो तो आपके बहुत अच्छे से ट्रीट कर रहा है या वो तो प्यार कर रहा है, वो तो आपसे दूर जाना नहीं चाहता है, लेकिन क्यों फिर भी थ्री डी वर्ल्ड में क्यों भाग रहा है। तो ये चीज़ें, इन चीज़, ये चीज़ें ऐसे, ऐसे सवाल हैं जिसका जो जवाब है वो आप ढूंढते हो, है ना। और देखो अभी आप फ़िलहाल ऐसा करो कि जो थ्री डी की चीज़ें हैं उसको थ्री डी में ही रहने दो। थ्री डी की सच्चाई को थ्री डी की आंख से देखो और फाइव डी की सच्चाई को फाइव डी की आंख से देखो। वहाँ पे जो है वो चल, वो चल रहा है, यहाँ पे जो चल रहा है वो देखो। यहाँ पे भी आपको थोड़ा थोड़ा सा थ्री डी, यहाँ पे थोड़ा सा प्रैक्टिकलिटी को थोड़ा सा इंपॉर्टेंस देना है और जो चीज़ें वहाँ वहाँ है वहाँ है, तो उसको ज़्यादा मतलब उसके लिए परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अपने आप पे फोकस करिए और ख़ुद को खुद को इवॉल्व करने की कोशिश करिए। खुद अगर आप ग्रो करना चाहते हो, है ना, तो उसके लिए आप काम करो, क्योंकि आप ग्रो करोगे तभी बाकी चीज़ें आपके हिसाब आपके हिसाब से फेवरेबल हो पाएंगी। रीज़न ये है कि जब हम खुद को ग्रो करते हैं तो ये जो यूनिवर्स है ना, पूरा धरती, ये पूरा मतलब ये एक रिफ्लेक्शन है, वर्ल्ड एक रिफ्लेक्शन है कि हमारे अंदर जो चीज़ें होती हैं वही हमारे बाहर घटित होती हैं। तो क्यों ना हम अपने अंदर की दुनिया को ही चेंज कर लें। और परमात्मा ने आपको भेजा है यहाँ पे, तो इसलिए नहीं भेजा है कि आप रोते रहें, बिलखते रहें, ओवर थिंकिंग करें, परेशान रहें। वो क्यों देखेगा किसी को, किसी को रोते हुए क्यों देखना चाहेगा, वो क्यों अपने ही बच्चे को परेशान होते देखना चाहता है। आप उस अस्तित्व के हिस्सा हो और आप यानी कि आप वही अस्तित्व हो जो कहते हैं ना तत्वमसि, तुम वही तो हो, मैं, मैं ही तो हूँ, मैं वही तो हूँ। तो तुम उन्हीं, आप उन्हीं के पार्ट हैं, हम सब उन्हीं के पार्ट हैं। तो वो कभी नहीं चाहेंगे कि हम उन, हम कभी किसी चीज़ के लिए दुखी हों। हमें भेजा ही गया है खुश रहने के लिए, यहाँ की चीज़ों को देखने के लिए, यहाँ की चीज़ों को एंजॉय करने के लिए, समझने के लिए और ख़ुद को इवॉल्व करने के लिए। तो हम वो काम करते हैं ना, हम क्यों फालतू का सोचते हैं। और आपका जो मुझे अभी अभी जो मुझे पिक हो रहा है कि ये wisdom जो है ये आपका बढ़ सकता है। इस पोर्टल में आपको नए नए wisdom मिल सकते हैं।
नई नई ऐसी सोल से आप प्रभावित होना चाहें, होने लगेंगे जो आप, जो आपको ग्रोथ की तरफ ले जाते हैं। ये सारी जो एनर्जीज़ हैं, ये आप बताना मुझे कितना असर हो रहा है, कितना आपको असर हो रहा है और क्या आपको फील हो रहा है। अगर आपने भी कुछ पिक किया ज़रूर बताना। और हमारा एक Meditation योगा क्लास चलता है, तो अगर आप उसको ज्वाइन करना चाहते हो तो आप मुझे six two zero two zero seven eight one nine zero यहाँ पर message कर सकते हो, है ना। जैसा भी आपको सही लगे, इलेवन डेज़ का, ट्वेंटी वन डेज़ का, फोर्टी डेज़ का आप क्लास ले सकते हो। बाकी आप कितने ही दिन का क्लास हमारे पास करो, लेकिन आप फोर्टी डेज़ का जो Meditation है वो कंप्लीट करोगे अगर बिना किसी दिन गैप किए हुए, तो आपको इसका असर खुद दिखेगा। इसके अलावा आपको कोई गाइडेंस चाहिए टैरो से या फिर न्यूमरोलॉजी से, आप उसके लिए भी हम, हमें जो है कांटेक्ट कर सकते हैं। लेकिन हाँ, ये होगा कि चाहे आप हमें टैरो के लिए कांटेक्ट करो या फिर Meditation के लिए, Meditation का सजेशन मैं आपको ज़रूर दूंगी और कुछ दिन मैं आपको कराऊंगी भी, सिखाऊंगी, चाहे भले आप टैरो का ही session लो, उसमें भी आपको रेमेडीज़ दी जाएंगी आपके, आपके इम्प्रूवमेंट के हिसाब से कि किस चीज़ से आप इम्प्रूव होंगे। तो इसके लिए अगर आप चाहें तो कांटेक्ट कर सकते हो हमसे, है ना, इसी नंबर पे। और एक बात जो मुझे बतानी है आपसे कि, और मैं आपको एक ही चीज़ समझाना चाहती हूँ कि बताना चाहती हूँ कि आप ओवर थिंकिंग मत करिए। हम अपनी लाइफ को जैसा चाहें हम क्रिएट कर सकते हैं, हम क्रिएटर हैं और हम क्रिएट कर सकते हैं। तो फिर हमें ओवर थिंकिंग करके या फिर परेशान होने की किसी किसी चीज़ के लिए ज़रूरत ही नहीं है। या तो आप सरेंडर में बिलीव रखते हो तो या तो आप फुल सरेंडर ही करके रखो, ठीक है। और ये ट्रस्ट रखो हर के लिए कि जैसी ज़िंदगी चाहते हो, या बुरा मत सोचो अपने लिए, अपने लिए बुरा या नेगेटिव मत सोचो, या तो कुछ सोचो ही मत, बिल्कुल सरेंडर भाव में रहो, या तो फिर वही सोचो जो आप चाहते हो, वैसा ही सोचो बिल्कुल ट्रस्ट के साथ जैसा आप चाहते हो। आपको पूर्ण विश्वास होना चाहिए कि ऐसा होगा ही होगा। उसके बाद यूनिवर्स जो करेंगे वो आपकी भलाई के हिसाब से करेंगे, लेकिन आपको पूरा ये रखना है कॉन्फिडेंस अंदर से एकदम, विदाउट ओवर थिंकिंग या बिना किसी डर के, बिना किसी तनाव के, बिना किसी मतलब कोई अंदर कोई वो झिझक रखना ही नहीं है, बिल्कुल ट्रस्ट रखना है कि हाँ यूनिवर्स जो करेंगे मेरे हाईएस्ट गुड के लिए करेंगे, ये वाला भाव, और ऐसा ही करेंगे। मुझे विश्वास है कि ये चीज़ मेरे लिए है, ये मुझे मेरे लिए ही है, ये मेरा है, ये मुझे ही मिलेगा। चाहे आप अपने twinflame के लिए कर रहे हो तो मुझे ट्रस्ट है कि मुझे मेरे twinflame के साथ रहना ही रहना है, मुझे मेरा twinflame मिलेगा ही मिलेगा, मुझे मेरा twinflame ही मिलेगा। मेरी शादी, अगर आप अनमैरिड हैं तो आप ऐसा क्लेम करें कि मेरी शादी मेरी twinflame से ही होगी, मुझे विश्वास है इस बार आप ऐसा ही करेंगे, मेरी शादी मेरी twinflame से ही कराएंगे। ये चीज़ आपके या फिर आपको कोई भी चाहिए कि आपके करियर में, आपके किसी भी तरीके की चीज़ में, आप पूरा ये रखो कि हाँ ये चीज़ होगा ही होगा, या तो नहीं ही सोचो, या सोचो तो ऐसा ही सोचो जैसा आपके आप चाहते हो। ये चीज़ आपके लिए बहुत ज़बरदस्त काम करेगी। लेकिन हाँ, आपकी फ्रिक्वेंसी, आपकी वाइब्रेशन हाई होनी चाहिए। आप लो लोअर वाइब्रेशन में रहोगे तो चीज़ें मैं चीज़ें उस तरी उस तरफ से नहीं चलती हैं, क्योंकि आप जिस वाइब्रेशन में रहोगे ऑटोमेटिक ही वो चीज़ें अट्रैक्ट होंगी, भले ही आप बोल कुछ भी रहे हो। तो अपने आप को हाई वाइब्स में रखिए, अपने आप को Meditation करिए, योगा करिए, जो चीज़ें आपको पसंद है करना, सिंगिंग, डांसिंग, जिस चीज़ से आपको खुशी मिलती है, जैसे आप हाई वाइब में होते हो वो करो। फ्रिक्वेंसी म्यूजिक जैसे होती है, इंस्ट्रूमेंटल म्यूजिक कम वॉइस में ईयरफोन का, तो वो सुनो। जिन चीज़ों को करके आपको अच्छा लगता है, खेल के अच्छा लगता है, है ना, लेकिन Meditation, योगा, ये सारी मंत्र चैंटिंग, ये सब ये सब भी साथ में इंक्लूड रखो अपनी ज़रूरत के हिसाब से, जैसा आपको मंत्र की ज़रूरत है तो इसके लिए आप सजेशन ले सकते हो किसी की। और बाकी आपको जो सही लगता है, जिन चीज़ों को करके आपको अच्छा लगता है वो करिए और खुश रहिए। खुश रहना ही और सेल्फ लव करिए, खुद को इतना प्यार करिए कि आपको किसी के प्यार की ज़रूरत ही नहीं है। पूरी दुनिया आपको प्यार देने के लिए आएंगी। और यूनिवर्स के लिए जो आप, आपको जो आपकी जो साँसें चल रही है वो भी एक प्रेम है। तो हर उस प्रेम के लिए जो आपको मिल रही है, साँसें क्या है, प्रकृति का प्रेम है, उसके लिए आप पेड़ पौधों को धन्यवाद करिए, इस सृष्टि को धन्यवाद करिए। पानी कितना महत्वपूर्ण चीज़ है, क्या पानी के बिना हमारा जीवन का कोई कोई आधार है, हमारे शरीर का हिस्सा सत्तर परसेंट पानी का है। तो हर उस चीज़ के लिए अपना धन्यवाद, उनकी प्रकृति के प्रेम को महसूस करिए और उनको धन्यवाद प्रकट करिए। हर एक चीज़ जो आपके पास है उसके लिए आप ग्रेटिट्यूड महसूस करिए। आप देखेंगे कि आपकी ज़िंदगी में एक नई तरह की ही चेंज शुरू चेंज होने लगी है। आप अपने आप में कितने बदलने लग गए हो, है ना। खुद को प्यार करके, खुद को पैम्पर करके, क्यों हमें पैम्परिंग के लिए किसी और की ज़रूरत है? नहीं, हम खुद को प्यार देंगे, हम अपनी माइंड को माइंड को स्ट्रॉन्ग रखने के लिए जो चीज़ें मुझे आ, करनी चाहिए वो मैं करूँगी। अपने सोल को किस हिसाब से हमारा सोल जो है वो प्योरिटी की तरफ बढ़ेगा, उस स्पिरिचुअलिटी की तरफ बढ़ेगा, उधर हम बढ़ाएंगे। जिस आ, काम के लिए हम आए हैं, जिस उद्देश्य के लिए हम आए हैं, खुद को इम्प्रूव करने के लिए और इस सृष्टि के लिए आ, कुछ करने के लिए, इस यहाँ के बीइंग्स के लिए, तो पहले तो हम खुद को इम्प्रूव करेंगे, पहले हम खुद में उस लायक बन जाएंगे, तभी हम कुछ और भी किसी और के लिए कर सकते हैं। तो अपने आप को पहले आप काम करिए और इम्प्रूव करिए। यही चीज़ें थी जो मुझे आपके साथ शेयर करनी थी। इसी के साथ मैं चलती हूँ, अपना ध्यान रखिए। और एक चैनल सॉन्ग मुझे हुआ था, ये सॉन्ग था <laughs> एक मिनट, सॉन्ग के के का कोई सॉन्ग था, एक दिन तेरी राहों में बाहों में पनाहों में एक दिन तेरा हो जाऊंगा। तो मतलब ये डिवाइन मैस्कुलिन की एनर्जी थी। तो देखो कितनी प्यारी एनर्जी मुझे रिसीव हुई थी। सो यही थी इसी चैनल सॉन्ग के साथ आप चाहो तो सुन सकते हो। मैं यहाँ से चलती हूँ। Bye bye, take care, love you all, God bless you all.